पहले था राम राम सारा ने, कैसे हो आप सब? मुझे आशा है कि आप सब मस्त होगे और अपने पेपर की तैयारी जोर शोर से कर रहे होगे, ठीक है। आज आप इस वीडियो में मैं आपको most important thirty question Haryana GK के करवाऊंगा, ठीक है। आप सब चिंता मत करना, ये सीरीज अब डेली चलेगी और आने वाले दिनों में मैं इसके अंदर Haryana current affairs, Indian GK और जो जो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट हमारे HSSC में बन सकते हैं वो सारे के सारे मैं इसके अंदर इंक्लूड करता चलूँगा, ठीक है। जैसे ही आपको पता होगा कि जो कोरोना वायरस है वो हरियाणा में भी उसके कुछ केसेस पाए गए हैं, इसलिए उससे रिलेटेड भी मैं इस वीडियो में अंत में डिस्कस करूंगा, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखना। आइए आज की class अपनी शुरू करते हैं। मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूँ GK by Diwan sir YouTube channel पे, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, ये क्वेश्चन मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में होमवर्क में दिया था और इसका आंसर मुझे कुछ बच्चों ने कमेंट बॉक्स में भी दिया था। आज भी मैं हर क्वेश्चन को आपको सोल्व करने के लिए 15 से 20 सेकंड दूंगा, ठीक है। लेकिन मैं उस टाइम के अंदर कुछ भी आपको कोई भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा। क्यों? क्योंकि कुछ बच्चों के कमेंट आए हैं कि सर जो आप हमें आंसर देने के लिए टाइम देते हो उसके अंदर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मत दिया करो, उससे कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम इन्फॉर्मेशन पर ध्यान दें या आंसर दें, ठीक है। इसलिए आप चिंता मत करना, मैं आपको उस समय के अंदर कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट होगी वो मैं उसको आंसर बताने के बाद दूंगा, इसलिए आप मुझे फटाफट इनका आंसर चैट बॉक्स में देते चलना, ठीक है। अगर अभी भी किसी ने इस class को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो आप इस class को फटाफट अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक आदि सोशल मीडिया पर शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर अभी भी किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना जिससे हमारी आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। हर वीडियो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आपका क्वेश्चन क्या था होमवर्क का, यमुनानगर की टिम्बर मार्केट को वर्ष 1947 से पहले किस नाम से जाना जाता था? इसका क्या आंसर था? इसका आंसर था अब्दुल्लापुर मंडी, ठीक है, याद रख लेना। यमुनानगर की टिम्बर मार्केट को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अब्दुल्लापुर मंडी के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और आज भी मैं आपको एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए दूंगा। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, पूरे उत्तर भारत में सनातन धर्म को लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले पंडित दीनदयाल शर्मा हरियाणा में कहाँ के रहने वाले थे? इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ यही बताना है कि जो पंडित दीनदयाल शर्मा जी थे वो हरियाणा के कहाँ के रहने वाले थे। आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में बताओ कि जो पंडित दीनदयाल शर्मा जी थे वो हरियाणा के कहाँ के रहने वाले थे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा झज्जर, ठीक है, याद रख लेना। पूरे उत्तर भारत में सनातन धर्म को लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले पंडित दीनदयाल शर्मा हरियाणा के झज्जर के रहने वाले थे। नेक्स्ट है, 1887 में भारत धर्म महामंडल की स्थापना किसने की थी? इसके अंदर आपको बताना है कि 1887 में भारत धर्म महामंडल की स्थापना किसने की थी। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पंडित दीनदयाल शर्मा ने। ठीक है, मैं इनसे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें डिस्कस करूंगा। सबसे पहले तो आप याद रख लेना, ये झज्जर के रहने वाले थे और 1887 में भारत धर्म महामंडल की स्थापना इन्होंने की थी। नेक्स्ट है, मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ये शब्द किसने कहे? इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से किसने ये शब्द कहे थे कि मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो और इसका आंसर सब बच्चों को देना है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नेकीराम शर्मा जी ने। याद रख लेना, मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ये शब्द नेकीराम शर्मा जी ने कहे थे। और आइए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्लोगन भी बता देता हूँ। जैसे इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? वो भगत सिंह ने दिया था। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी ने दिया था। ठीक है, और जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। पूर्ण स्वराज का नारा जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान, ये नारा भारतेंदु हरीशचंद्र जी ने दिया था। ठीक है, इनमें से भी आपके पेपर में एक या दो क्वेश्चन जरूर बनेगा, इसलिए आप इन सबको याद रख लेना। वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। आराम हराम है, ये नारा जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। हे राम, ये महात्मा गांधी जी ने दिया था। पेपर में ये पूछ सकते हैं कि महात्मा गांधी ने अपने अंतिम समय में कौन सा नारा दिया, वो उन्होंने क्या बोला था? वो बोला था हे राम। नेक्स्ट है भारत छोड़ो, ये भी महात्मा गांधी जी ने दिया था। नेक्स्ट जय जवान जय किसान, ये नारा लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था और ये नारा इन्होंने 1965 में पाकिस्तान युद्ध के समय दिया था। पेपर में यही पूछा जाता है, तो इसलिए आप इसको भी जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है मारो फिरंगी को, ये नारा किसने दिया था? ये मंगल पांडे जी ने दिया था। नेक्स्ट है जय जगत, ये नारा किसने दिया था? ये नारा विनोबा भावे जी ने दिया था। और नेक्स्ट है कर मत दो, ये नारा किसने दिया था? ये नारा दिया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। ठीक है, ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट नारे हैं, ये सारे के सारे नारे आप सबको याद रखने हैं। नेक्स्ट है स्वाधीनता सेनानी पंडित नेकीराम शर्मा का जन्म किस जिले में हुआ था? इसके अंदर आपको बताना है कि जो पंडित नेकीराम शर्मा जी थे उनका जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था। ठीक है, और इसके लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड ही दूंगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा रोहतक में। ठीक है, याद रख लेना, स्वाधीनता सेनानी पंडित नेकीराम शर्मा का जन्म रोहतक में हुआ था। ठीक है, और उन्होंने कौन सा नारा दिया था? इन्होंने नारा दिया था मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए। नेक्स्ट है हरियाणा समाचार पत्र के संचालक कौन थे? इसके अंदर आपको बताना है कि हरियाणा समाचार पत्र के संचालक कौन थे, और इसके लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड दूंगा। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पंडित दीनदयाल शर्मा जी। ठीक है, याद रख लेना, हरियाणा समाचार पत्र के संचालक पंडित दीनदयाल शर्मा जी थे। नेक्स्ट है, दीनबंधु और सर की उपलब्धि से किसे सम्मानित किया जा चुका है? इसके अंदर आपको बताना है दीनबंधु और सर की उपलब्धि से किसे सम्मानित किया जा चुका है। और इसके लिए मैं आपको 20 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छोटू राम। ठीक है, याद रख लेना, दीनबंधु और सर की उपाधि से छोटू राम जी को सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, आपने ये भी याद रख लेना, छोटू राम जी का असली नाम था रिगपाल। ठीक है, पेपर में पूछा जाता है कि इनका असली नाम क्या था, उनका नाम था रिगपाल, परंतु भाइयों में छोटे होने के कारण इनका नाम छोटू राम रख दिया गया था। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। और 1905 दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री की थी। ठीक है, आपने ये भी याद रख लेना है कि 1905 में सर छोटू राम जी ने दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री पूरी की थी। ठीक है, पेपर में इनसे क्वेश्चन बनता है तो आप इसको भी जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है, सर छोटू राम ने रोहतक में किस साप्ताहिक पत्रिका का शुभारंभ किया था? इसके अंदर आपको बताना है कि सर छोटू राम जी ने रोहतक में किस साप्ताहिक पत्रिका का शुभारंभ किया था। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जाट गजट। ठीक है, याद रख लेना, सर छोटू राम ने 1916 में रोहतक से उर्दू साप्ताहिक जाट गजट पत्रिका का शुभारंभ किया था। ठीक है, और इसके साथ साथ अब ये भी याद रख लेना कि 1913 में रोहतक में Jat gazette Anglo Sanskrit school की नींव भी रखी थी। ठीक है, पेपर में भी पूछते हैं तो आप इसको भी जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है, सर छोटू राम ने कानून की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? इसके लिए तो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आगरा कॉलेज से। याद रख लेना, सर छोटू राम जी ने कानून की शिक्षा आगरा कॉलेज से प्राप्त की थी और ये उन्होंने 1910 में आगरा कॉलेज से एलएलबी की थी और 1912 में इन्होंने वकालत शुरू की थी। ठीक है, इनसे ये सारे क्वेश्चन पेपर बनते हैं तो आप इसको भी जरूर याद रख लेना। ठीक है, और इनको रहबर ए आजम और गरीबों का मसीहा भी कहा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट है, सर छोटू राम का जन्म कब हुआ था? इसके अंदर आपको बताना है कि सर छोटू राम जी का जन्म कब हुआ था और इसके लिए तो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड ही दूंगा, आप फटाफट इसके ऑप्शन पढ़ो और मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 24 नवंबर 1881 को। ठीक है, याद रख लेना, सर छोटू राम जी का जन्म 24 नवंबर 1881 तक में हुआ था। नेक्स्ट है, श्री छोटू राम एक कौन थे? ये कौन थे? आपको मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में बताना है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा किसान नेता। ठीक है, याद रख लेना, सर छोटू राम जी एक किसान नेता थे और उनको रहबर आजम और गरीबों का मसीहा भी कहा जाता था। ठीक है, और इन्होंने 1938 में किसानों की अनाज बिक्री के लिए मार्केट बोर्ड का गठन किया था। ठीक है, पेपर में पूछ सकते हैं तो आप इसको भी जरूर याद रख लेना। और इनकी मृत्यु 9 जनवरी 1945 को लाहौर में हुई थी। ठीक है, और इनको भाखड़ा डैम प्रोजेक्ट का जन्मदाता भी माना जाता है। एक बार एचएससी ने पूछा था कि किसको भाखड़ा डैम प्रोजेक्ट का जन्मदाता माना जाता है, वो है सर छोटू राम जी। नेक्स्ट है, सन 1888 में इलाहाबाद में आयोजित हुए कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में किस महत्वपूर्ण राष्ट्रीय नेता ने जिला हिसार के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? इसका आंसर आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में दो और इसके लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड ही दूंगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय जी। ठीक है, याद रख लेना, सन 1888 में इलाहाबाद में आयोजित हुए कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में लाला लाजपत राय जी ने जिला हिसार के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था। नेक्स्ट है, कांग्रेस विभाजन के बाद अंबाला का उपायुक्त कौन था? इसके अंदर बताना है, जब कांग्रेस का विभाजन हुआ था तो उसके बाद अंबाला का उपायुक्त कौन था? इसके लिए मैं आपको 20 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी केस। ठीक है, याद रख लेना, कांग्रेस विभाजन के बाद अंबाला का उपायुक्त सी केस था। नेक्स्ट है, वह कौन सा स्वतंत्र सेनानी है जो छोटू राम के खिलाफ चुनाव लड़ा था? इसके अंदर बताना है कि ऐसा कौन सा स्वतंत्रता सेनानी है जो छोटू राम जी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। इसके लिए मैं आपको 15 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। कई बच्चे आप आवाज दोनों देखते ही कह देंगे सर इसका आंसर सही है, लेकिन आपने पहले इसके ऑप्शन को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद मुझे इसका आंसर देना है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मांगेराम वत्स। ठीक है, याद रख लेना, मांगेराम वत्स वह ऐसा स्वतंत्रता सेनानी छोटू राम जी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। नेक्स्ट है, चौधरी छोटू राम का जन्म स्थान कौन सा है? इसके अंदर आपको बताना है कि किस स्थान पर सर छोटू राम चौधरी जी का जन्म हुआ था। ठीक है, और इसका आंसर तो मैंने आपको अभी अभी बताया था, तो इसलिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इसके लिए 5 सेकंड ही दूंगा।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गढ़ी सांपला रोहतक। ठीक है, याद रख लेना, चौधरी छोटू राम जी का जन्म गढ़ी सांपला रोहतक में हुआ था। ठीक है, और इसके साथ साथ अब ये भी याद रख लेना, 9 अक्टूबर 2016 से गढ़ी सांपला का नाम छोटू राम नगर रख दिया गया। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। और ये भी याद रख लेना, चमार खेड़ा का नया नाम सुंदर खेड़ा रख दिया गया है। और ये चमार खेड़ा कहाँ पे स्थित है? ये है हिसार में। और गंदा गांव का नया नाम अजीत नगर रख दिया गया है। ठीक है, और ये कहाँ पे है? ये है फतेहाबाद में। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना, इनका नया नाम रखा गया तो पेपर में इनसे क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय गुरुग्राम के कलेक्टर का नाम क्या था? इसके अंदर आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गुरुग्राम के कलेक्टर का नाम क्या था। और इसके लिए मैं आपको 20 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एम आर फोर। ठीक है, और आइए आज का मोटिवेशन कोड भी डिस्कस कर लेते हैं। किसी ने सत्य ही कहा है, जीवन की हर समस्या ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है। जीवन की हर समस्या ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है, यदि हम थोड़ी देर प्रतीक्षा कर लें तो वह हरी हो जाती है। धैर्य रखें, प्रयास करें, समय बदलता ही है। ठीक है, जैसे हम कहीं पे भी लाल बत्ती लगी होती है तो हम रुक जाते हैं, वहाँ पे प्रतीक्षा करते हैं कि जैसी वो ग्रीन लाइट हो जाएगी हम चले जाएंगे। ऐसे हमें अपने जीवन में भी थोड़ा सा धैर्य रखना चाहिए, देखना समय बदलेगा। ठीक है, मुझे आशा है कि आपको मोटिवेशन लाइनें अच्छी लगी होंगी। कोई भी अच्छे काम को करने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। ठीक है, ये बात आपने जरूर याद रख लेनी है। नेक्स्ट है, किसे कैथल मंडी में गिरफ्तार किया गया था? इसके अंदर आप बताना है कि इनमें से किस व्यक्ति को कैथल मंडी से गिरफ्तार किया गया था। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लाला काका राम को। ठीक है, याद रख लेना, लाला काका राम को कैथल मंडी से गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में सिपाही विद्रोह किस वर्ष में हुआ था? इसके अंदर आपको बताना है, एक भारत में सिपाही विद्रोह हुआ था और वो किस वर्ष हुआ था। ठीक है, इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को ही सिपाही विद्रोह कहते हैं। ठीक है, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं तो इसलिए आप इसको जरूर याद रख लेना। अब तो आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दे दोगे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन को। ठीक है, याद रख लेना, भारत में सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। नेक्स्ट है, बल्लभगढ़ का अंतिम राजा जिसने अठारह सौ सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम में वीरता का परिचय दिया था। इसके अंदर आपको यह बताना है कि बल्लभगढ़ का अंतिम राजा कौन था जिसने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में वीरता का परिचय दिया था।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नाहर सिंह। ठीक है, याद रख लेना, बल्लभगढ़ का अंतिम राजा जिसने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में वीरता का परिचय दिया था वो था नाहर सिंह। नेक्स्ट है, नाहर सिंह को कब मृत्यु की सजा दी गई थी? इसके अंदर आपको बताना है कि नाहर सिंह जी को मृत्यु की सजा कब दी गई थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 2 जनवरी 1858 को। याद रख लेना, 2 जनवरी 1858 को नाहर सिंह को मृत्यु की सजा दी गई थी। और इसके साथ साथ आप ये भी याद रख लेना, बल्लभगढ़ का प्राचीन नाम था बलरामगढ़ और ये बल्लभगढ़ किस जिले में स्थित है? ये है फरीदाबाद में। नेक्स्ट है, रानिया का वह कौन सा नवाब था जिसे अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया था? इसके अंदर आपको बताना है कि रानिया का ऐसा वह कौन सा नवाब था जिसे अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया था। ठीक है, और ये रानिया किस जिले में स्थित है? ये है सिरसा में। और इसका प्राचीन नाम क्या था? इसका प्राचीन नाम था गजबपुर। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नूर महमूद खान। ठीक है, याद रख लेना, नूर महमूद खां को अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया था। ठीक है, और ये रानिया से थे। इसके साथ साथ अब ये भी याद रख लेना, ऐलानाबाद का प्राचीन नाम खड़ियल था और ये भी सिरसा में है। नेक्स्ट है, हीरा सिंह चिमनिरिया किस रियासत में नौकरी करते थे? इसके अंदर आपको बताना है कि जो हीरा सिंह जी थे वो किस रियासत में नौकरी करते थे। इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 20 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जींद। ठीक है, याद रख लेना, हीरा सिंह जी जींद रियासत में नौकरी करते थे। ठीक है, और एक जो सफीदो है वो जींद जिले में स्थित है और इसका प्राचीन नाम था सर्प दमन। पेपर में पूछते हैं तो इसलिए आप इसको जरूर याद रख लेना। और आप इसको ये भी याद रख लेना, दूध नगरी किसे कहते हैं? वो जींद को कहते हैं। नेक्स्ट है, राठी जाटों ने किस नगर की स्थापना की थी? इसके अंदर आपको बताना है कि राठी जाटों ने किस नगर की स्थापना की थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बहादुरगढ़ की। ठीक है, याद रख लेना, राठी जाटों ने बहादुरगढ़ की स्थापना की थी। ठीक है, और बहादुरगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? वो था सराफाबाद और ये झज्जर में स्थित है। नेक्स्ट है, गुजरी महल किस नगर में स्थित है? इसका आंसर तो आप सबको पता होगा, तो इसलिए आप फटाफट मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिसार। याद रख लेना, गुजरी महल हिसार में स्थित है। ठीक है, और हांसी का पुराना नाम था आसी। ठीक है, और ये तो पता है हांसी हिसार में स्थित है। ठीक है, और हिसार को स्टील सिटी, इस्पात नगरी और मैग्नेट सिटी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस शहर के मकबरे को हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है? इसके अंदर आपको बताना है कि हरियाणा के किस शहर के मकबरे को हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा थानेसर। याद रख लेना, हरियाणा के थानेसर शहर के मकबरे को हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस स्थान पर राजा नाहर सिंह का किला स्थित था? इसके अंदर आपको बताना है कि जो राजा नाहर सिंह थे उनका किला किस स्थान पर स्थित था। इसके लिए मैं आपको सिर्फ सिर्फ दस सेकंड ही दूंगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बल्लभगढ़। ठीक है, याद रख लेना, राजा नाहर सिंह का किला बल्लभगढ़ में स्थित था। ठीक है, और बल्लभगढ़ का प्राचीन नाम था बलरामगढ़ और ये फरीदाबाद में स्थित है। और फरीदाबाद को बाबा फरीद की नगरी और उद्योग नगरी के नाम से भी जाना जाता है। आप याद रख लेना, बाबा फरीद की नगरी तो आपको ऐसे देखते याद हो जाएगा फरीदाबाद। ठीक है, ये पेपर में इसलिए कम पूछा जाता है, लेकिन ये बहुत पूछा जाता है कि उद्योग नगरी किसे कहा जाता है, वो कहा जाता है फरीदाबाद को। नेक्स्ट है, महम किला हरियाणा के किस जिले में स्थित है? इसके अंदर आपको बताना है कि जो महम किला है वो हरियाणा के किस जिले में स्थित है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा रोहतक। याद रख लेना, महम किला हरियाणा के रोहतक जिले में स्थित है। ठीक है, और रोहतक को एजुकेशन का हब भी कहा जाता है। लेकिन ये पूछा जाए कि एजुकेशन सिटी किसे कहा जाता है तो वो है सोनीपत, लेकिन एजुकेशन हब पूछ लिया जाए तो वो है रोहतक। और हिसार का तो मैंने आपको अभी भी बताया है, इसको स्टील सिटी, इस्पात नगरी और मैग्नेट सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध स्मारक किशोरी महल कहाँ स्थित है? इसके अंदर आपको बताना है कि जो किशोरी महल है वो कहाँ स्थित है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा होडल। ठीक है, याद रख लेना, प्रसिद्ध स्मारक किशोरी महल होडल में स्थित है। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हरियाणा के किस जिले का योगदान रहा? इसके अंदर आपको बताना है कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो उस समय हरियाणा के किस जिले का योगदान रहा था। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ये सभी। याद रख लेना, गुड़गांव, हिसार, रोहतक, इन सभी जिलों का योगदान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रहा था। और इसके साथ साथ अभी भी याद रख लेना, मनोरंजन सिटी, हरियाणा की सपनों की नगर, मेडी सिटी, साइबर सिटी, सौर ऊर्जा का हब और उद्योग विहार गुरुग्राम को कहा जाता है। ठीक है, लेकिन अगर ये पूछा जाए कि उद्योग नगरी किसे कहा जाता है तो वो फरीदाबाद को, और उद्योग विहार किसे कहा जाता है वो कहा जाता है गुरुग्राम को। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, हरियाणा में अंबाला छावनी की स्थापना कब हुई थी? इसका नाम कहना है कि हरियाणा में अंबाला छावनी की स्थापना कब हुई थी।
इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1843 में। याद रख लेना, हरियाणा में अंबाला छावनी की स्थापना 1843 में हुई थी। मैं आपको कुछ कोरोना वायरस से बचने के लिए कुछ प्रिकॉशंस बता देता हूँ, ठीक है। जैसे आप सबको पता चल गया होगा कि हरियाणा में भी 13 से 14 केसेस इस कोरोना वायरस के पाए गए हैं, ठीक है। इसलिए आप सबने अपनी सेफ्टी रखनी है, आपकी सेफ्टी आपके हाथ में, ठीक है। मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बताता हूँ, आप उन सबको जरूर फॉलो करना। जैसे सबसे पहले कि आप सबने बार बार हाथ धोने हैं, और वो भी आप सबने कम से कम 20 सेकंड तक अपने हाथ धोने हैं, ठीक है। वैसे तो डॉक्टर वगैरह सारे कह रहे हैं सैनिटाइज़र भी लो, लेकिन मैं आप सबको बता दूं कि अभी अगर आप सैनिटाइज़र लेना चाहते हैं तो आप सैनिटाइज़र कंपनी का लेना। क्यों? क्योंकि कुछ बंदे लोकल बना के सैनिटाइज़र मार्केट में बेच रहे हैं, तो उसका लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसके लिए जो कुछ डॉक्टर हैं उन्होंने कहा है जो हैंड वाश, जो साबुन होता है, आप उससे अपने हाथ बार बार धोते रहो और आपने कम से कम अपने हाथ 20 सेकंड तक धोने हैं, ठीक है। और सेकंड पॉइंट ये है, आपने पब्लिक गैदरिंग यानी जो पब्लिक गैदरिंग जहाँ पे ज़्यादा लोग इकट्ठे हो रहे हैं, आपने उनसे अवॉइड रहना है, ठीक है। और लोगों के बीच में बहुत मिथ यानी भ्रम फैला हुआ है कि अगर किसी को खांसी जुकाम आ गया, किसी को छींक आ गया, किसी को बुखार हो रहा है तो उसको कोरोना वायरस हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे कि आपको पता है अभी हाल ही में मौसम भी चेंज हो रहा है तो कुछ बंदे बीमार हो रहे हैं, इसलिए अगर आपको खांसी जुकाम या बुखार लग रहा है तो आप फटाफट जाके अपने डॉक्टर से चेकअप जरूर करवाओ, आपने इसका कोई भी आलस नहीं करना है। लेकिन ये नहीं है कि अगर किसी को खांसी या जुकाम हो गया तो उसको कोरोना वायरस है, ये बहुत मिथ यानी भ्रम फैल रहा है, तो आपने इससे भी बचकर रहना है। हाँ, अगर किसी को खांसी जुकाम या बुखार है तो आप उससे अपनी दूरियां बना के चलो, इसके अंदर आपकी सेफ्टी है, ठीक है। जहाँ पर भी लोग इकट्ठे हो रहे हैं आपने उनके साथ नहीं रहना, आपने अपने घर में रह के अपनी स्टडी करनी है। आपको डेली की डेली वीडियो मिल रही है, आप अपने घर में रहो, आपको बाहर जाने की कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। और इसके साथ साथ अगर आप बाहर जा रहे हो तो अपने मुंह को ढक के या रुमाल से ढक लो, या तो जो मास्क मिलते हैं मार्केट में उसको खरीद लो, ठीक है। सबसे पहला है कि आपने अपने हाथ बार बार धोने हैं और कम से कम 20 सेकंड तक आपने अपने हाथ धोने हैं। मुझे आशा है कि आप सब अपनी सेहत का जरूर ध्यान रखोगे और इन प्रिकॉशंस को भी जरूर फॉलो करोगे। जो सारी सारी सेफ्टी आपके हाथ में ही है। और जो कोरोना वायरस है एक ये फ्लू ही है, इससे उन लोगों की मौत हो रही जो कि इस फ्लू को सहन नहीं कर सकते। जैसे आपने सुना है कि इंडिया में दो मौत हुई है, एक हुई है कर्नाटका में और एक हुई है दिल्ली में, ठीक है। जिनकी एक की उम्र थी 70 के अराउंड और दूसरी की 60 से 70 के बीच में थी, ठीक है। उनकी उम्र ज़्यादा थी। आप हेल्थी फूड खाओ, फ्रूट्स खाओ, जिससे कि आपका इम्यून सिस्टम और भी स्ट्रॉन्ग हो सके, ठीक है। आपने किसी को भी कोई नेगेटिविटी नहीं फैलानी है और ना ही आपने किसी भ्रम में आना है। बस आप अपनी स्टडी पे कंसंट्रेट करो और जो जो मैंने आपको प्रिकॉशन बताए आप उनको फॉलो करो, सब कुछ ठीक चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जॉर्ज थॉमस ने 1797 में प्रदेश के किस स्थान को अपनी राजधानी बनाई थी? और इसका आंसर आप सब मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि जॉर्ज थॉमस ने 1797 में प्रदेश के किस स्थान को अपनी राजधानी बनाई थी।
आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ठीक है। मैं उस लेवल को लेकर डिस्कस कर रहा हूँ जो कि लेवल हमारे पेपर में पूछा जाता है। चिंता मत करना, मैं धीरे धीरे इस लेवल को बढ़ाऊंगा, ठीक है। मैं पहले उस लेवल के सारे क्वेश्चन डिस्कस करा रहा हूँ जो लेवल हमारे पेपर में पूछा जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या अगर आपको अपनी स्टडी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी दूंगा। और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.